सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का डेली न्यूज़ अफेयर्स की सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, आज के डिफेंस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं भारत के High Altitude बॉर्डर सर्विलांस के बारे में। रिसेंटली एक न्यूज इससे रिलेटेड निकलकर सामने आई है, जिसमें बताया गया है कि भारत की ministry of defence ने इन High Altitude Platforms को विकसित करने के लिए, या फिर यूं बोल सकते हैं कि स्वदेशी रूप से विकसित करने के लिए अपनी अंतरिम मंजूरी दे दी है। अगर हम बात करें इन High Altitude Platforms की, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं HAPs, तो ये एक तरह के ड्रोन होते हैं और इनकी खासियत ये होती है कि ये सर्विलांस प्लेटफॉर्म ड्रोन की तुलना में काफ़ी अधिक ऊंचाई तक उड़ सकते हैं। इन High Altitude Platforms को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि ये पृथ्वी की सतह से करीबन 18 से लेकर 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ सकते हैं। इनके अलावा ये प्लेटफॉर्म बहुत अधिक ऊंचाई पर उड़कर केवल गुरुत्वाकर्षण की मदद से पृथ्वी के चारों ओर घूमते हैं। साथियों, ये HAP किसी भी अन्य एयरक्राफ्ट की तरह ही एक फुली प्रोपल्शन सिस्टम है। अब ये प्रोपल्शन सिस्टम क्या होता है, इसके बारे में भी हमने काफ़ी वीडियो में काफ़ी अच्छे से और डिटेल से समझाया हुआ है। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वो देख सकते हो। देखिए, ये जो सर्विलांस सिस्टम होते हैं ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं। साथ ही इन HAP को काफ़ी लाइट वेट बनाया जाता है क्योंकि 18 से 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर हवा भी काफ़ी पतली होती है। इनके अलावा इनमें एनर्जी के तौर पर सोलर पावर का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये अपना स्वयं का फ्यूल कैरी नहीं कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि एक HAP यानी कि High Altitude Platform आमतौर पर महीनों तक अपर एटमॉस्फेयर में तैनात रह सकता है और सोलर एनर्जी के लिए इनके पंखों में सौर पैनल लगे होते हैं और ये सोलर पैनल इतने लचीले होते हैं कि ये HAP के पंखों पर आसानी से चिपक जाते हैं। लेकिन इसके लिए ये भी जरूरी है कि ये जो पैनल होते हैं ये हाई एफिशिएंसी वाले होने चाहिए, जो कि कम से कम 30% पावर जनरेट कर सके। केवल कंट्रोल सिस्टम और पेलोड जैसे इक्विपमेंट्स को चलाने के लिए पर्याप्त पावर जनरेट करने में सक्षम होने चाहिए। इनको इस प्रकार से डिजाइन किया जाता है कि ये रात के समय के लिए एनफ पावर स्टोर करने में भी सक्षम होते हैं। देखिए, वर्ष 2022 में हैदराबाद में विंग्स इंडिया 2022 आयोजित हुआ था। उसके दौरान सिविल एविएशन इवेंट्स में NAL ने एक HAP का सब स्केल मॉडल प्रदर्शित किया था, जिनमें एक अनमेंड फ्लाइंग व्हीकल जो कि दिन के दौरान सौर ऊर्जा और रात में high density lithium ion batteries का इस्तेमाल करके पावर जनरेट करता था। यह हल्का UAV 16 से लेकर 20 किलोमीटर से अधिक के पेलोड के साथ 90 दिनों तक 22 किलोमीटर से अधिक की ऊंचाई तक उड़ान भरने में सक्षम होता है। अभी भारत की सुरक्षा एजेंसियों को भी एक ऐसे व्हीकल की जरूरत है जो कि दुश्मन के रडार के पकड़ में ना आए, साथ ही सीमावर्ती इलाके में आसानी से वो घुस सके और साथ साथ सर्विलांस और रिकॉनिसेंस मिशंस को अंजाम देने के लिए मल्टी स्पेक्ट्रल कैमरास को ले जा सके। और इस HAP की अगर हम बात करें तो इसमें लो डाटा लेटेंसी, हाई बैंडविड्थ, लॉन्च की फ्लेक्सिबिलिटी और लो कॉस्ट जैसे फायदे होंगे। हालांकि इसको पहले हल्के वजन वाली मिश्रित धातु का उपयोग करके डिजाइन किया गया था, लेकिन इसके बड़े पंखों ने उड़ान के दौरान स्थिरता बनाए रखने की जो चुनौती है उसको फेस किया। इसके बाद एन ए एल के द्वारा एक नियंत्रण प्रणाली विकसित की गई जो कि अनमैन्ड एरियल व्हीकल को स्थिर रखती है। साथ ही कंपनी के द्वारा एक ऐसी तकनीक भी विकसित की गई जिससे उन्हें इस यान के पंखों पर पतले और पैनल लगाने की सुविधा मिल सके। कंपनी के द्वारा अपने प्रदर्शन पर अधिक डेटा एकत्र करने के लिए HAP मॉडल विकसित किए गए और इन मॉडल की टेस्टिंग कंपनी के द्वारा अब की जा रही है। आने वाले कुछ सालों में फ्रेंड्स ये जो High Altitude Platforms है ये पूरी तरीके से तैयार हो सकते हैं। अब इसके बारे में आपके क्या विचार है आप comment बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish you all the very best, thank you so much.